दोस्तो नमस्का महतो हिंदी कथा में आपका स्वागत है प्रस्तूत है आज दो सापों की कहानी बहुत समय पहले की बात है एक नगर में देव सकती नामक राजा रहा करता था उसके पुत्र के पेट में एक साप ने अपना डेरा जमा लिया था पेट में साप के होने से राजकुमार दिन परती दिन कमजोर होता जा रहा था यदेख राजा ने कई प्रस्चिद वैद से उसका उपचार कराया लेकिन राजकुमार के स्वास्त में किसी तरह का सुधार नजर नहीं आ रहा था राजकुमार के स्वास्त के कारण राजा हमेशा परिसान रहता यह देखकर एक दिन राजकुमार अपने राज से दूर दूसरे राज में चला गया और मंदिर में विखारी की तरह रहने लगा राजकुमार जिस राज में गया था वहां बली नामक राजा राज करता था उसकी दो जवान बेटियां थी दोनों रोज सुबह अपने पिता का आसिर्वाद लेने जाती थी एक सुबह दोनों में एक बेटी ने राजा को प्रणाम करते हुए कहा महराज की जैभो आपकी कृपा से ही संसार में सब सुखी है वहीं दूसरी बेटी ने कहा महराजा इस स्वर आपको आपके कर्म का फल दे यह सुनकर राजा क्रोधित हो जाता है और मंत्रियों को आदेश देता है कठोर सब्द बोलने वाली इस लड़की की साधी किसी गरीब लड़के के साथ कर दो ताकि यह अपने कर्मों का फल स्वयम चक ले राजा के आदेश के चलते मंत्री मंदीर के पास बैठे विखारी से उसकी साधी कर देते हैं वह भिखारी वही राजकुमार था जिसके पेट में सापने डेरा बना रखा था राजकुमारी उसे ही अपना पती मान कर सेवा करने लगती है कुछ दिन बाद दोनों मंदीर छोड़कर दुसरे देश की यात्रा पर निकल जाते हैं क्योंकि दोनों मंदीर में रहना सही नहीं समझते सफर के दौरान राष्टे में राजकुमार ठक जाता है और एक पेड के नीचे विश्राम करने लगता है राजकुमारी पास के गाउं से भोजन नाने के लिए चली जाती है जब वह वापस आती है तो सोय हुए पती के मूँ से एक साप को निकलते देखती है साथी पास के एक बिल से भी साप निकलता है दोनों साप बात करने लगते हैं जिसे छिप कर राजकुमारी सुन लेती है एक साप कहता है तुम इस राजकुमार के पेट में रहकर इसे तकलिफ क्यों दे रहे हो साथ ही तुम खुद के जीवन को भी खत्रे में डाल रहे हो अगर किसी ने राजकुमार को जीरा और सरसों का सूप पिला दिया तो तुम्हारे बित्यू हो जाएगी फिर राजकुमार के मुझ से निकला साप कहता है तुम इस बिल में रखे सोने के घड़ों की रक्षा क्यों करते हो जो तुम्हारे किसी काम के नहीं है अगर किसी को इन घड़ों के बारे में पता चल गया तो वो बिल में गर्म पानी या गर्म तेल डाल कर तुम्हारी जान ले लेगा थोड़ी देर बाद दोनों साप अपनी अपनी जगा वापस चले जाते हैं लेकिन राजकुमारी दोनों सापों के रहस्य को जान चुकी थी इसलिए राजकुमारी पहले राजकुमार को भोजन के साथ जीरा और सरसों का सूप पिला देती है इसके कुछ समय बाद राजकुमार ठीक होने लगा फिर उसके बाद बिल में गर्म पानी और तेल डाल देती है जिससे दूसरे साप की भी मृत्यू हो जाती है इसके बाद बिल में रखे सोने से भरे घड़े को बाहर निकाल कर दोनों अपने सहर लोट जाते हैं राजा देव सक्ती अपने बेटे और उसकी पत्नी का धूमधान से स्वागत करता है इस कहानी से यसीख मिलती है कि अगर कोई किसी का बुरा सोचता है तो उसका भी बुरा होना तय है सापने राजकुमार का बुरा सोचा तो उल्टा उसका बुरा हुआ दोस्तों अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक सेयर और कमेंट करे साथी चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले ताकि और भी अच्छी अच्छी कहानिया मैं आपके लिए लाता रहूँ धन्यवाद